Hello friends, welcome to my channel Nishi EvergreenTopics. तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगी कुछ ऐसी आदतों की जो आपके मस्तिष्क को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती हैं। फ्रेंड्स, ये चीज़ें सभी को पता होती है, लेकिन इन पर कोई गौर नहीं करता। अगर आप इन चीज़ों पर गौर करेंगे तो आप अच्छे से अपने मस्तिष्क को स्वस्थ रख सकेंगे। कई बार ऐसा होता है कि आप कुछ चीज़ें ऐसी करते हैं जिन्हें आप जानते हैं लेकिन नहीं करना चाहिए, लेकिन उन बुरी आदतों में से कुछ आपके मस्तिष्क को भी प्रभावित करती हैं। आपको हमेशा अपनी सेहत को ध्यान में रखकर ही कोई काम करना चाहिए। उदाहरण के लिए, कुछ लोगों को पता होता है कि धूम्रपान करना कितना खतरनाक हो सकता है, इसके बावजूद वे इसे छोड़ते नहीं। नींद की कमी अल्जाइमर रोग सहित अन्य मनोभ्रंश बीमारियों का कारण हो सकती हैं। नियमित रूप से सोने सबसे अच्छा और फ़ायदेमंद है। यदि आप नींद से परेशान हैं तो शाम को शराब, कैफीन या और इलेक्ट्रॉनिक्स का प्रयोग नहीं करना चाहिए। यहाँ हम आपको बताएंगे कि अल्जाइमर जैसी परेशानियों के कारण और उनसे बचने के उपाय। अकेले में रहना। अगर आप बहुत ज़्यादा अकेले में रहते हैं तो आपको सामाजिक संपर्क बनाना आपके लिए लाभकारी हो सकता है। आपके कितने फेसबुक मित्र हैं यह मायने नहीं रखता, बल्कि आपके साथ कितने दोस्तों का कनेक्शन सच्चा है यह ज़रूरी है। जिन लोगों के पास सब कुछ करीबी दोस्त हैं वे खुश और अधिक एक्टिव पाए जाते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार उनके मस्तिष्क की गिरावट और अल्जाइमर से पीड़ित होने की संभावना भी कम होती है। यदि आप अकेला महसूस करते हैं तो कुछ दोस्तों को बुलाएं या कुछ नए मित्र भी बनाना शुरू करें। यदि आप अकेला महसूस करते हैं तो सालसा नृत्य, टेनिस, फुटबॉल जैसे खेल जिनमें अन्य लोग शामिल हो सकें, ऐसा करना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगला है ज़्यादा जंक फूड खाना। मानसिक स्वास्थ्य की परेशानियों से जुड़े लोग ज़्यादातर वही हैं जिनसे आहार में बहुत सारे होम बर्गर, फ्राइज़, आलू के चिप्स या शीतल पेय शामिल हैं। दूसरी ओर जामुन, साबुत अनाज, नट्स और हरी पत्तेदार सब्जियां मस्तिष्क के कार्य और धीमी मानसिक गिरावट को कम करती हैं। यदि आप चिप्स और फ्राइज़ खाने के बारे में सोचते हैं तो आपको यह ध्यान दीजिए कि आप किसी हेल्दी और चीज़ का सेवन करें। ऐसा करने के कारण आप दिमागी तौर पर मजबूत रहेंगे। नेक्स्ट है हेडफोन का प्रयोग अधिक न करें। तेज आवाज़ में ईयरबड्स का प्रयोग करने से आपका केवल 30 मिनट में अपने कानों को स्थायी रूप से नुकसान पहुँचा सकते हैं। लेकिन यह समस्या सिर्फ आपके कानों से ही नहीं बल्कि मस्तिष्क की समस्याओं से भी जुड़ी होती है। यह अल्जाइमर और मस्तिष्क के ऊतकों को नुकसान पहुँचा सकती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके मस्तिष्क को यह नुक्स समझने में इतनी मेहनत करनी पड़ेगी कि आपके आसपास जो कुछ कहा जा रहा है वह क्या है। इसके लिए इसे बंद कर दें और एक समय में कुछ घंटों से अधिक सुनना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। एक्सरसाइज न करना। यदि यदि अगर आप सारे दिन केवल एक ही जगह पर रहते हैं या बेड पर लेटे रहते हैं तो यह आपकी सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। नियमित व्यायाम के बिना आप जितने अधिक समय तक रहेंगे, आपको डिमेंशिया होने की संभावना उतनी ही बढ़ जाएगी। आपको मधुमेह, हृदय रोग और उच्च रक्तचाप होने की अधिक संभावना हो सकती है। ये सभी अल्जाइमर से जुड़े रोग हो सकते हैं। आपको मैराथन दौड़ शुरू करनी नहीं शुरू नहीं करनी होगी। बगीचे या पार्क में आधे घंटे तक तेज चलना आपके लिए बेहतर होगा। ज़रूरी बात यह है कि इसे सप्ताह में कम से कम तीन बार करना, सॉरी, तीन दिन करना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। भोजन का अधिक सेवन। यदि आप बहुत ज़्यादा फूडी हैं या बहुत अधिक भोजन करते हैं तो मस्तिष्क का मजबूती से निर्माण करने में सक्षम नहीं हो पाता, जो आपको सोचने और याद रखने में मदद करता है, वो शक्ति भी कम हो जाती है। इसके अनुसार वैज्ञानिकों का कहना है कि याद करने वाली शक्ति तो कम होती ही है, लेकिन आपका अधिक वजन बढ़ जा सकता, बढ़ता है, जिससे हृदय रोग, मधुमेह और उच्च रक्तचाप होने की संभावना होती है। यह सब मस्तिष्क की समस्याओं और अल्जाइमर जैसे जुड़े रोग हैं। कोशिश करें कि केवल पौष्टिक आहार लें, फिट रहें और जिम या योगा अवश्य करें। धूम्रपान करना। नेक्स्ट है धूम्रपान हमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यह आपके मस्तिष्क को सिकुड़ सकता है और यह सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। इससे आपकी याददाश्त खराब होती है और आपको अल्जाइमर सहित डिनो डिमेंशिया होने की संभावना दोगुनी हो जाती है। यह हृदय रोग, मधुमेह, स्ट्रोक और उच्च रक्तचाप का भी कारण होता है। सिगरेट का टार फेफड़ों को खराब करता है और धूम्रपान करने वालों में फेफड़े और गले के कैंसर का करना होना कारण बन सकता है। यह धूम्रपान करने वाली उंगलियों और दांतों का पीले भूरे रंग के दाग के लिए जिम्मेदार है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए धूम्रपान न करें, यह आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। ज़्यादातर अंधेरे में न रहें। यदि आप प्राकृतिक रोशनी प्राप्त नहीं करते तो आप उदासी के शिकार हो सकते हैं और यह आपके मस्तिष्क को धीमा कर सकता है। अंधेरे में रहने के कारण आपके मन में नकारात्मक विचार आने लगते हैं जो आपके मस्तिष्क के लिए नुकसानदायक हैं। बुरे विचारों से आपके दिमाग पर अधिक ज़ोर पड़ता है और आपके सोचने की शक्ति भी कम होने लगती है। शोध से यह पता चला है कि धूप और मस्तिष्क को अच्छी तरह से काम करने में मदद करती है। आपको अपने कमरे और ऑफ़िस में पर्याप्त मात्रा में रोशनी देनी चाहिए। अगली है, ज़्यादातर अंधेरे में रहने से बचें। फ्रेंड्स, आपको इसमें अपनी रोशनी पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, यानी आपको प्राकृतिक रोशनी में ज़्यादा से ज़्यादा आना चाहिए। तो ये थी हमारी कुछ टिप्स जो वैज्ञानिकों के शोध से भी पता चला है कि ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकती हैं। ऐसा करने से बहुत ज़्यादा बचें। फ्रेंड्स, ये सब जानकारी सभी लोगों को प्राप्त होती है, लेकिन इनको फॉलो कोई नहीं करता। ये चीज़ें आप फॉलो करें और अपने मस्तिष्क और अपने शरीर को हस्त-पुष्ट बनाए रखें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आपको अच्छे से सारी जानकारी और नई नई वीडियो आपको प्राप्त हो सकें। Thanks for watching this video.